मेरा नाम विकी है। ये बात उस समय की है जब मेरी उम्र सत्रह साल की थी। हम जॉइंट family में रहते थे। मेरे पापा के चार भाई थे और मेरे पापा सबसे छोटे थे। उन सब की औलादें जवान थीं और सब अपने अपने घरों के हो गए थे। सबके यहाँ बेटियाँ थीं, लेकिन मैं उस ख़ानदान का इकलौता बेटा था। इसी वजह से सबका लाडला था। ख़ानदान का इकलौता बेटा होने की वजह से सब मुझसे बहुत प्यार करते थे और सब मेरे नखरे उठाते थे। मेरे सारे चाचा मुझसे ऐसे प्यार करते थे जैसे मैं असल में उनका अपना ही बेटा हूँ। मेरे मुँह से निकली हुई कोई भी ख्वाहिश दो ही मिनट में पूरी कर दी जाती थी। पर उस घर में एक ही इंसान ऐसा था जिसने मेरे साथ फ़िलहाल तो क्या आज तक मुझसे प्यार से बात तक नहीं की थी, जिसने मुझे कभी प्यार भरी नज़रों से भी नहीं देखा था, जो मेरा इतना ख्याल भी नहीं रखती थी जितना ख्याल रखना मेरे लिए उनका हक बनता था। उसने कभी मेरी हिम्मत तक नहीं बढ़ाई, कभी मुझे ये तक नहीं कहा कि मैं उसके लिए अहम हूँ, और वो थी मेरी माँ। मेरी माँ मेरे साथ सौतेले बेटे जैसा सुलूक करती थी। मैं पढ़ाई में अच्छा था, हर बार फर्स्ट आता था, फिर भी वो मेरी तारीफ़ नहीं करती थी। कोई भी अच्छा काम करता तो भी वो मुझसे गुस्सा ही होती थी। पापा भी अक्सर उनको समझाते थे कि ऐसा क्यों करती हो। सब रिश्तेदार भी कहते थे कि इस औरत को अपने बेटे की कदर ही नहीं है। एक दिन मेरी माँ ने तंग आकर सबके सामने कह दिया कि हाँ, मैं एक बेटे की माँ हूँ, तो क्या करूँ, इसमें कौन सी बड़ी बात है। तुम लोगों के घर में सिर्फ बेटियाँ हैं, इसीलिए तुम्हारे लिए ये बात बड़ी होगी, मेरे लिए कोई बड़ी बात नहीं है। तुम लोगों को इतना एहसास है तो तुम कर लिया करो इसकी फ़िक्र, लेकिन मुझे मेरे हाल पर छोड़ दो। मैंने आज तक अपनी माँ से कोई बदतमीज़ी नहीं की थी, उसके हुक्म के ख़िलाफ़ जाकर कोई भी काम नहीं किया था, फिर भी उसका रवैया मेरे साथ ऐसा क्यों था, मेरी ये बात बिल्कुल भी समझ में नहीं आती थी। मुझे ये भी पता चला कि एक बार मेरे पापा ने मेरी माँ से ज़बरदस्ती डाइवोर्स भी ले ली थी, लेकिन फिर उन्होंने दोबारा शादी की थी। माँ ने मुझे इस बात की वजह तक नहीं बताई, वो मुझसे अपने दुख तक नहीं बांटती थी। पर वो तो मेरी माँ थी, मैं फिर भी उनसे मोहब्बत करता था। एक चाची का रवैया भी सबके साथ बहुत ज़्यादा बुरा था, लेकिन वो तो सबके साथ ही ऐसी थी और हम जानते थे कि वो हैं ही ऐसी। लेकिन मेरी माँ मेरे कज़िन्स के साथ अच्छे से पेश आती थी, पर मैं उनका अपना बेटा था, लेकिन मुझसे प्यार नहीं करती थी। मैं उनकी मोहब्बत के लिए तरसता रहता था। इसके अलावा हर रात मेरी माँ मुझे एक जहर जैसा कड़वा शरबत पिलाती थी। ये काम वो मेरे बचपन से कर रही थी। उन्होंने एक दिन भी नागा नहीं की थी। पहले मैं छोटा था, उनकी बात मान लेता था, पर मुझे उनका ये रवैया बिल्कुल भी समझ नहीं आता था कि आखिर वो मुझको ये शरबत क्यों पिलाती थी। बस यही एक काम था जो वो मेरे लिए करती थी और रात को मेरे कमरे में मेरे लिए वो शरबत लेकर आया करती थी।
और उस वक्त तक मेरे पास ही बैठी रहती थी जब तक मैं उस शरबत को नहीं पी लेता। एक दिन वो शरबत पीने से मेरी तबीयत बहुत ख़राब हो गई। रात को मेरे पेट में बहुत तेज़ दर्द हुआ। सारा घर बहुत परेशान हो गया और मुझे रात को ही डॉक्टर के पास ले जाया गया। डॉक्टर ने कहा कि आप जो भी पी रहे हैं उसे अब न पिएं। फिर अगली रात मैंने अपनी माँ को वो शरबत पीने से मना कर दिया। अपनी सेहत के बारे में भी बताया, पर वो नहीं मानी, जैसे उनको मेरी कोई फ़िक्र ही नहीं थी। क्या वो नहीं जानती थी कि मैं रात ही अस्पताल से वापस आया हूँ? यहाँ तक कि मैंने अपनी माँ को साफ साफ मना कर दिया था कि मुझे इस तरह की कोई भी चीज़ नहीं पीनी है, पर उनको मेरी ज़रा भी फ़िक्र नहीं थी। सिर्फ इतनी ही फ़िक्र थी कि बस मैं किसी तरह वो जहर जैसा शरबत पी लूँ। आज पहली बार मैंने ये शरबत पीने से मना किया था। मैं अपने इरादे का पक्का था। वो समझ गई थी कि शायद आज मैं उनकी बात नहीं मानूंगा। मैंने वो शरबत नहीं पिया। वो मुझसे मिन्नतें करती रहीं। वो बहुत परेशान लग रही थी। अचानक उनके मुंह से ऐसी बात निकल गई जिसने मुझे हैरान कर दिया। उन्होंने इतना ही कहा कि अगर मैंने वो शरबत नहीं पिया तो गज़ब हो जाएगा। तुम प्लीज़ ये शरबत पी लो। अगर तुमने ये शरबत नहीं पिया तो क़यामत आ जाएगी। कुछ ऐसा हो जाएगा जो मैं तुम्हें नहीं बता सकती। बस तुम मेरी बात मान लो। पर मैं नहीं माना। वो रोते हुए मेरे कमरे से चली गई। आज मुझे उनके रोने की भी कोई परवाह नहीं हुई, बल्कि मैं तो ये सोच रहा था कि इनको अपनी ज़िद बदलनी होगी। फिर मैं सुकून से सो गया और सुबह एक बुरी खबर के साथ मेरी आँख खुली। वो बुरी खबर सुनकर मेरे पैरों के नीचे से ज़मीन निकल गई। वो बुरी खबर ये थी कि मेरी माँ अब इस दुनिया में नहीं रही। वो रात को ठीक ठाक सोई थी और सुबह पता चला कि रात के किसी पहर ही उनकी मौत हो गई थी। उनकी मौत की वजह समझ में नहीं आई। ना तो उनको कोई बीमारी थी, ना ही उनके साथ में कोई हादसा हुआ था। आखिर ऐसा कैसे हो सकता है? मेरे दिमाग में सवाल तो बहुत हैं, पर सवालों से ज़्यादा दम था मेरी माँ ने जो कहा था उस बात में कि शरबत पी लो, नहीं तो कुछ हो जाएगा। क्या मेरी माँ का इशारा इस तरफ था और वो शरबत पीने से मेरी माँ की ज़िंदगी पर क्या असर हो सकता था? ये बात मेरी समझ से बाहर थी, लेकिन मैं ख़ुद को मुजरिम महसूस कर रहा था। क्या मैं अपनी माँ की मौत की वजह बना था? अगर मैं वो शरबत पी लेता तो आज मेरी माँ ज़िंदा होती। सवाल और सदमा मिलकर दोनों मेरी जान ले रहे थे। मैं दिमागी मरीज़ की तरह बन गया था। मैं बहुत रोया था। मेरे लिए ये सदमा बहुत बड़ा सदमा बन गया था। घर में शोक का माहौल था। पापा भी सदमे में थे। कुछ दिन बाद मैं अपने दोस्त के घर चला गया। वो भी मुझे तसल्ली दे रहा था।
और वहाँ से आने में मैं लेट हो गया। ये पहली बार था कि मैं अपनी माँ की मौत के बाद घर से निकला था। आसमान पर चाँद था, उसकी चांदनी और सितारों की टिमटिमाती रोशनी ने माहौल को खुशगवार बनाया हुआ था। रात के सन्नाटे में अकेले ये मेरा पहला चांस था जब से मेरी माँ इस दुनिया से गई थी। मैंने वो शरबत नहीं पिया था, तब से ही मेरे सर में बहुत दर्द रहने लगा। ऐसा दर्द जिसको मैं नज़रअंदाज भी नहीं कर सकता था। इसीलिए मैं डॉक्टर के पास गया और उसने कहा कि शायद टेंशन और सदमे की वजह से आपके सर में दर्द है, पर मैं जानता था कि असल वजह क्या है। ये दर्द तो मेरी जान ही नहीं छोड़ रहा था। घर के हालात भी कुछ अजीब हो गए थे। मेरी एक कज़िन सीढ़ियों से गिर गई और उसका सर फट गया। वो बिस्तर पर पड़ी थी कि दूसरी भी बहुत ज़्यादा बीमार हो गई। मेरी एक चाची किचन में काम कर रही थी और उनके पैरों पर गर्म दूध गिर गया। और इधर मेरे चाचा ने सिर्फ मुझे बताया कि कारोबार में बहुत बड़ा नुकसान हो गया है, अब कारोबार में भी बहुत ही मुश्किलें आ रही हैं। और मेरे पापा तो तब से ही बीमार थे जब से मेरी माँ इस दुनिया से गई थी, वो तो बिस्तर से ही लगे पड़े थे। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि आखिर ये सब हो क्या रहा है। मेरे सर का दर्द भी नहीं जा रहा था। मैं दवाइयाँ खाकर पागल सा हो चुका था। चाचा ने कारोबार में नुकसान की बात मेरे पापा को नहीं बताई और मुझे भी कहा कि ये बात घर में किसी को नहीं बताना, क्योंकि सब और भी परेशान हो जाएँगे। घर में सब कह रहे थे कि जब से मेरी माँ गई है तो घर के हालात भी ख़राब हो गए हैं, पर मुझे लग रहा था कि बात सिर्फ यही नहीं थी, बात तो कुछ और भी है। फिर मुझे मेरी माँ की बात याद आ गई, अगर मैंने वो शरबत पीना छोड़ दिया तो सब कुछ ख़त्म हो जाएगा। मैं अपनी माँ के कमरे में गया और तलाश करने लगा कि वो शरबत कैसे बनाती थी। उनकी एक डायरी मिली जिसमें एक पेज पर कुछ लिखा था। उसको देखकर मैं हैरान रह गया। उस पर शायद किसी का पता लिखा था, जिसके नीचे लिखा था, मुसीबत में इनसे मिलें। मैंने अगले ही दिन वहाँ जाने के लिए सोचा और मैं जब वहाँ पहुँचा तो देखकर हैरान हो गया। वो किसी बाबा का घर था। मैं हैरान इसीलिए हुआ क्योंकि हमारे ख़ानदान में कोई भी ऐसी बातों को नहीं मानता था। मैं अंदर गया और अपने नंबर का इंतज़ार करने लगा। मैंने वहाँ बैठे हुए कुछ लोगों से उस बाबा के बारे में पूछा तो लोगों ने कहा, ये बहुत पहुँचे हुए बाबा हैं। मैंने कहा, आपके ये बाबा आपसे कितने पैसे लेते हैं? कम से कम एक हज़ार रुपये तो लेते ही होंगे। तो वो कहने लगे कि ये एक भी रुपया नहीं लेते। मैंने कहा, अच्छा, जो अपनी मर्ज़ी से दे दें तो क्या वो रख लेते हैं?
उसने कहा कि नहीं नहीं, यहाँ ऐसा कोई रिवाज नहीं है। अगर फिर भी कोई ज़िद करे कि कुछ देना चाहता है तो बाबा उससे कहते हैं कि वो गरीबों में कोई चीज़ बांट दे, उसका फल तुम्हें भी मिल जाएगा। लेकिन बाबा किसी से एक रुपया भी नहीं लेते थे। ये बात सुनकर मैं हैरान हो गया, लेकिन फिर भी मेरा ऐसी चीज़ों पर कोई भरोसा नहीं था। मैं बाबा के कमरे में दाखिल हुआ तो वो मुझे देखकर चौंक से गए। उनके चौंकने का तरीका ऐसा था कि मैं भी हैरान हो गया कि आखिर ये क्या सोचकर इस तरह से हैरान हो रहे हैं। और फिर उन्होंने एक बहुत ही अजीब हरकत की। उन्होंने वहाँ बैठे सब लोगों को बाहर भेज दिया। फिर उन्होंने मुझसे ऐसी बात की कि मैं फिर से हैरान हो गया। उन्होंने मुझसे कहा कि तुम अभी तक ज़िंदा हो, मुझे तो लगा था कि तुम मर गए हो। आखिर उनकी इस बात का क्या मतलब था? मैं तो उनको पहली बार देख रहा था और मुझे क्या मर जाना चाहिए था? मैं उनके सामने बैठा और उनसे पूछा कि आप मुझे कैसे जानते हैं? मैं तो ज़िंदगी में आपको पहली बार देख रहा हूँ। फिर आपने मुझे देखते ही ऐसी बात क्यों कही? आपने उन सबको बाहर क्यों भेज दिया? आखिर क्या बात है, मुझे बताइए। मैंने उनको सब कुछ बताया कि मेरी माँ इस दुनिया से चली गई है और मेरे घर में पता नहीं क्या क्या हो रहा है। सब कुछ तबाह होता जा रहा है, कारोबार भी तबाह होते जा रहे हैं और घर के लोग भी बीमार हैं। मेरे सर में भी अब हर वक्त दर्द रहता है। फिर उन्होंने मुझे एक ऐसी बात बताई, फिर उन्होंने मुझे एक ऐसी बात बताई जिसको सुनकर मैं हैरान रह गया। उन्होंने कहा कि तुम ख़ानदान में अकेले लड़के हो, यानी सारी जायदाद के वारिस हो, इसलिए तुम्हारे दादा ने सब कुछ तुम्हारे नाम कर दिया था। तुम्हारे बाकी के चाचा को ये बात जहर लगी। उन सब की बीवियों ने मिलकर तुम पर बहुत बड़ा काला जादू करवाया था। वो जादू बहुत ही भयानक था। हम भी हैरान थे कि कोई इस कदर पत्थर दिल कैसे हो सकता है, किसी पर ऐसा जादू कैसे करवा सकता है। इस जादू की वजह से तुम बस दो तीन महीने ही जी पाते, पर तुम्हारी माँ जो कि एक अच्छे दिल वाली औरत थी, उसको सब कुछ पता चल गया था। उसने तुम्हारे बाप को बताया तो उनमें झगड़ा हो गया और तुम्हारे बाप ने गुस्से में आकर तुम्हारी माँ को डाइवोर्स भी दे दी थी। जब तुम्हारे बाप को अपनी गलती का एहसास हुआ तो उन्होंने तुम्हारी माँ से दोबारा शादी कर ली। एक दिन तुम्हारी माँ तुम्हारे बाप को लेकर मेरे पास आई। मैंने उनको सब कुछ बताया, लेकिन उन्हें फिर भी विश्वास नहीं हुआ और फिर तुम्हारी माँ ने मुझसे कोई हल पूछा। तब से मैं तुम्हारी माँ को जानता हूँ। मुझे तुम्हारी माँ की बात का यकीन था। मैंने उस जादू का तोड़ तो किया, पर वो जादू बहुत ही ताकतवर था। ये जादू सिर्फ तुम पर जब तक ही असर करेगा जब तक तुम अट्ठारह साल के नहीं हो जाते।
लेकिन तब तक तुम्हें वो रोज़ मंत्र वाली जड़ी बूटी वाला शरबत पीना था। ये जड़ी बूटी वो मुझसे ही ले जाती थी और तुमने वो नहीं पिया, इसीलिए सबसे पहले उस जादू का असर तुम्हारी माँ पर हुआ, क्योंकि वही थी जिसकी वजह से जादू रुका हुआ था और फिर तुम पर भी उसका धीरे धीरे असर होने लगा। मैंने हैरान होकर पूछा कि ये जादू मुझ पर मेरी चाची ने करवाया है, तो फिर उन पर भी मुसीबतें क्यों आ रही हैं? तो बाबा ने बताया, क्योंकि अब ये जादू ख़त्म होने वाला है, इसीलिए उन लोगों पर भी इसका असर हो रहा है। अभी तुम्हारे अट्ठारह साल के होने में एक महीना और बाकी है, बस तब तक तुम वो शरबत पीते रहो और उसके बाद उस जादू का असर ख़त्म हो जाएगा। तुम्हारी माँ तो अब वापस नहीं आ सकती, पर शायद तुम्हारी जान बच जाएगी। वो इसीलिए तुम पर सख्ती करती थी ताकि तुम उससे डर कर रहो और उसकी बात मानो, वरना वो तुम्हें रोज़ ऐसा कड़वा शरबत पीने के लिए मजबूर क्यों करती। फिर जब मैं वहाँ से वापस आया तो मैं बहुत दुखी था। मैंने अपनी ज़िद में आकर अपनी माँ को ही खो दिया। एक बार भी नहीं सोच सकता था कि माँ तो माँ होती है, उसकी मोहब्बत कभी कम हो ही नहीं सकती। मैंने अपने पापा को ये सब कुछ बताया, लेकिन मेरे पापा अभी भी ये बात मानने को तैयार ही नहीं थे कि उनका ख़ानदान ऐसा कर सकता है। उनका कहना था कि तुम्हें इतनी मोहब्बत मैंने नहीं की जितनी मोहब्बत मेरे भाइयों और उनकी पत्नियों ने की है। और मेरा उनके लिए बस यही कहना था कि उनकी मोहब्बत के पीछे असल में उनका एक मकसद छिपा हुआ था। आपने मेरी माँ की बात नहीं मानी, यहाँ तक कि उनको एक दफ़ा डिवोर्स भी दे डाली, सिर्फ अपने ख़ानदान वालों के लिए। आप क्यों नहीं समझ रहे हो मेरी बात को? मेरी माँ सच कह रही थी। मैंने भी उन सारी चीज़ों को महसूस किया है, मैं कोई छोटा बच्चा नहीं हूँ। मेरे पापा ने मेरी कोई बात नहीं मानी। मैंने अपनी माँ की वो डायरी अपने पास रख ली और उसमें यह भी लिखा था कि तुम्हारे पापा ये बात भी नहीं मानेंगे क्योंकि वो अभी भी इस जादू के असर में हैं। इसीलिए मैंने अपने पापा को उनके हाल पर छोड़ दिया। अब मैं उस बाबा से ढेर सारी जड़ी बूटी ले आया और घर में बैठकर अपने लिए खुद ही शरबत बनाने लगा। फिर मैं ये भी सोचने लगा कि इस शरबत को बनाने में कितनी मेहनत लग रही है और ये काम छुपकर भी करना पड़ रहा है। तो मेरी माँ ने सब घर वालों से छुपकर मेरी जान बचाने की खातिर क्या कुछ नहीं किया और मैंने जाते जाते भी उनसे बदतमीज़ी कर दी। ये शिकवा मुझे खुद से सारी ज़िंदगी रहेगा। मैंने एक महीने तक वो शरबत पिया और 18 साल का होने के बाद शहर छोड़कर मुंबई चला गया। जाने से पहले मैंने अपने सब घर वालों को कहा कि मैं आपकी झूठी मोहब्बत को अपनी सच्ची मोहब्बत समझ रहा था।
आप सबने मेरे साथ जो किया है, उसका मकसद नाकाम हो गया, सिर्फ मेरी माँ की वजह से। मेरी माँ वापस नहीं आ सकती, लेकिन मैं आप लोगों को कभी माफ़ नहीं करूँगा। मैंने वो घर छोड़ दिया और मुंबई में रहने लगा। बहुत ही मेहनत से पढ़ाई की, अपना घर बनाया और फिर एक होटल बनाया, जिसको मैंने अपनी माँ का नाम दिया। इस बात का मुझे बहुत दुख था कि मेरे पापा मेरे साथ नहीं आए। मेरे पापा को भी अब दौलत से कोई मतलब नहीं था और मुझे भी नहीं चाहिए थी मेरी ख़ानदानी दौलत, जिसने मेरे अपनों को ही मेरा दुश्मन बना दिया। मैं ख़ुद को बहुत खुशनसीब समझता था। मुझे क्या पता था कि मेरे घर वालों की मोहब्बत के पीछे नफ़रत भरी पड़ी है। सलाम है मेरी माँ को, जिसने सारी ज़िंदगी इस राज को अपने सीने में दफन रखा, सिर्फ इसीलिए कि वो मेरी जान बचा सके, और ऐसे ही वो इस दुनिया से चली गई। दोस्तों, विकी ने घर छोड़ने का जो फैसला लिया, क्या वो सही है या गलत, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपको हमारी कहानी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबाएं ताकि अगली अपडेट सबसे पहले आपको मिले।